Hello student, this is Aman here from CAREER ALFA Education. और आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं JSS Noida के बारे में, जो कि काफ़ी ज़्यादा एक डिमांडिंग कॉलेज है दिल्ली एनसीआर में। और दिल्ली एनसीआर में बहुत सारे स्टूडेंट जो कि दिल्ली एनसीआर आके पढ़ना चाहते हैं, नोएडा गाजियाबाद के कॉलेजेस, प्राइवेट कॉलेजेस को भी अपने ऑप्शन में रखते हैं। चूंकि इनका प्लेसमेंट अच्छा है, एक ट्रस्टवर्दी कॉलेज है। अगर आप इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हो, आपकी फीस लगाओगे, चार साल आप टाइम देने वाले हो, एक रिटर्न की गारंटी होती है कि डेफिनेटली कुछ ना कुछ आपको प्लेसमेंट यहाँ पे मिल रहा होगा। तो ये इस ट्रस्ट की वजह से बच्चे दिल्ली की एनसीआर की तरफ बहुत ज़्यादा बच्चे मूव करते हैं और जिसकी वजह से कॉलेज थोड़ा सा कॉम्पिटेटिव भी हो जाते हैं। तो आज हम JSS Noida के बारे में कंप्लीट रिव्यू देखेंगे और सबसे इंपॉर्टेंट आपके कितने मार्क्स तक एडमिशन हो रहा होगा, आई I mean mean, कितने रैंक तक आपको एडमिशन यहाँ पर इस कॉलेज के अंदर मिल रहा होगा, सी एस I T और जो भी यहाँ पर सॉफ्टवेयर ब्रांचेज हैं उनका क्या कट ऑफ है, अदर कोर ब्रांचेज का क्या कट ऑफ है, ये सारी चीजें इस वीडियो में आपको मिलने वाली। वीडियो को लास्ट तक देखिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है दोस्तों के साथ आप जरूर शेयर कीजिएगा। किसी भी अदर कॉलेज के बारे में आप जानना चाहते हैं कमेंट सेक्शन में आप लिखिए, हम उस पर जरूर वीडियो बनाएंगे। So let's start this video. JSS Noida. JSS Noida आपका नोएडा लोकेशन में काफी एक प्राइम लोकेशन पे लोकेटेड है और ये जेपी नोएडा से पास में है। जेपी नोएडा जो सेक्टर 62 वाला कैंपस है वो बहुत का, काफी पास में कैंपस है। तो आपको ये कुछ लोकेशन वगैरह जो मिलेगा वो बहुत ही डिसेंट बढ़िया लोकेशन आपको मिलने वाली है, एक प्राइम सिटी में। ऐसा नहीं है कि आप आउटर या बाहर कहीं बाहर ये कॉलेज लोकेटेड है। अगर हम कैंपस 28 एकड़्स का कैंपस एरिया है तो बहुत बड़ा कैंपस एरिया भी नहीं है और बहुत छोटा भी नहीं है, एक मीडियम रेंज में आपका एक कैंपस एरिया आपको मिल जाता है, तो ठीक ठाक आपको कैंपस मिल जाता है। सबसे इंपॉर्टेंट प्रोग्राम कौन कौन से हैं, तो स्पेशली JEE वाले स्टूडेंट्स के लिए बना रहा हूँ। तो यहाँ पर ये सारी ब्रांचेज हैं और आपका ये इंटेक है, किस ब्रांच में कितनी सीट्स हैं इसका भी आप एक स्क्रीनशॉट ले सकते हो कि कौन सी ब्रांच में हमारी कितनी सीट्स आपको मिलने वाली है। क्योंकि कुछ बच्चे ऐसे भी होंगे जो सिर्फ कंप्यूटर साइंस या IT में जाना चाहते हैं या सॉफ्टवेयर ब्रांच में जाना चाहते हैं, तो उनके लिए जो सीट इंटेक होगी, आप सिविल, मैकेनिकल या इलेक्ट्रिकल में नहीं जाना चाहते हो, कुछ बच्चों को ऑलरेडी से पहले से डिसाइडेड होगा। और ये जो सीएस वाली जनता है ये काफी ज्यादा नंबर ऑफ स्टूडेंट होते हैं, तो आपके लिए जो सीट्स होंगी यहाँ पर ब्रांचेज हैं computer science and engineering, then आपका सॉफ्टवेयर में एक IT branch है, IT के साथ दो आपको यहाँ पर सीएस में स्पेशलाइजेशन मिल जाती है। एक आपका है computer science and AIML, CSE AIML वाली ब्रांच, और एक आपका सीएस के साथ में डेटा साइंस वाली ब्रांच अवेलेबल है। तो यहाँ पर अगर हम सीट्स इंटेक काउंट करें, 180 सीट आपका टोटल। अगर मैं सॉफ्टवेयर ब्रांचेस की बात करूँ, सॉफ्टवेयर में आपका जो भी सॉफ्टवेयर ब्रांच है तो सॉफ्टवेयर में जो टोटल सीट्स आएंगी 180 सीट्स आपकी कंप्यूटर साइंस में, 180 सीट्स आपकी IT में, ये हो गया 360, और then आपका जो है 240, then 360 and 240। तो यहाँ पर आपको जो सॉफ्टवेयर ब्रांच में सीट्स मिलेंगी वो 600 सीट्स मिलेंगी। जो बच्चे सीएस और IT में केवल आपका अगर है कि मेरे को सीएस IT के अलावा दूसरी ब्रांच में नहीं जाना है, तो आपके लिए लगभग 600 सीट्स का इंटेक मिलेगा। इसके अलावा जो कैंडिडेट ईसी या किसी कोर ब्रांच में आप जा सकते हैं तो आपके लिए यहाँ पर ये इंटेक और भी है, क्योंकि यहाँ पर सिविल ब्रांच भी है, इसके साथ साथ मैकेनिकल ब्रांच भी अवेलेबल है और ईसीई ब्रांच भी अवेलेबल है। Then आपका एक इनके पास ट्रिपल ई है, इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग, ये ब्रांच भी यहाँ पे अवेलेबल है। ये आपकी ब्रांचेज हैं बेसिकली।
और इनका सीट इंटेक ये इस तरीके से आपका होने वाला है। इंपॉर्टेंट है मोड ऑफ एडमिशन क्या होने वाला है, तो यहाँ पर देखिए यार 85% सीट्स आपका JEE मेन के स्कोर कार्ड से आप स्टेट काउंसलिंग कराओगे, यूपी की आप स्टेट काउंसलिंग करवाएंगे और 85% सीट्स काउंसलिंग के थ्रू फिल की जाती हैं और 15% सीट्स पे मैनेजमेंट कोटा के थ्रू, क्योंकि प्राइवेट कॉलेज है तो यहाँ का एक मैनेजमेंट होता है और उनका एक 15% का मैनेजमेंट कोटा है AKTU की गाइडलाइन के अकॉर्डिंग। बहुत सारे लोग सोचते हैं कि मैनेजमेंट कोटा एक गलत चीज़ है या मैनेजमेंट कोटा लीगल नहीं होता है, तो बिल्कुल ऐसा नहीं है। AKTU के जो रूल्स हैं उसके अकॉर्डिंग हर एक प्राइवेट कॉलेज में लगभग 15 से 20% का जो सीट्स है AKTU में फिक्स्ड है 15%, अलग अलग यूनिवर्सिटी के अकॉर्डिंग अपना एक मैनेजमेंट का कोटा अलग अलग हो सकता है, बट AKTU के सभी कॉलेजेस में 15% मैनेजमेंट कोटा की सीट्स हैं। मैनेजमेंट कोटा को लेकर के भी बहुत सारे बच्चों में डाउट होता है कि यार मैनेजमेंट कोटा की जब बात करते हैं तो उनको लगता है कि डोनेशन देना पड़ेगा। बिल्कुल ऐसा नहीं है। आप मैनेजमेंट कोटा में कॉलेज अपने लेवल पे एडमिशन लेता है, कॉलेज का मैनेजमेंट डिसाइड करता है कि उनको मेरिट बेस्ड एडमिशन लेना है या उनको इंटरव्यू करा के एडमिशन लेना है, जिस भी मोड में, या उनको अपना खुद का एंट्रेंस एग्जाम कराना है। इस तरीके से कॉलेज अपना खुद का एक मोड ऑफ एडमिशन बनाता है जिसके बेसिस पे आपको वहां पर एडमिशन ऑफर हो रहा होता है। कई बार डोनेशन वगैरह डेफिनेटली एनसीआर के कॉलेजेस में डोनेशन की बात आती है, डोनेशन से लोग एडमिशन लेते हैं और कॉलेजेस में एडमिशन होता भी है, ये एक फैक्ट है, इसको हम मना नहीं कर सकते हैं। बट आपको डिसाइड करना है, अगर आपकी स्कोरिंग वगैरह अच्छी है और आप डोनेशन नहीं देना चाहते हो देन आपको काउंसलिंग के प्रोसेस से एडमिशन मिल जाएगा, या फिर आपके पास और भी कॉलेजेस ऑप्शन हो सकते हैं जो कि लगभग JSS Noida के जैसे ही होंगे, JSS Noida के जैसा ही प्लेसमेंट और सारी चीजें आपको मिल रही होंगी। कॉलेजेस में बहुत ज्यादा मेजर डिफरेंस मैं नहीं मानता हूँ, जो मैंने स्टूडेंट्स के फीडबैक देखे हैं, क्योंकि लगभग हर एक कॉलेज में हमारे स्टूडेंट्स हैं। पिछले 4-5 ईयर से जो भी हमारा काउंसलिंग का एक्सपीरियंस है, काउंसलिंग में हम लोग इन्वॉल्व हैं, तो लगभग हर एक कॉलेज में अपने बच्चे हैं, तो इतना कोई यहाँ का डिटेल लेना, चीज़ें पता करना बहुत हमारे लिए एक ईजी टास्क होता है। उसके बेसिस पे अगर आप जीएल बजाज, गलगोटिया या नीचे के जो कॉलेजेस हैं जिनमें ज़्यादा रैंक पे आपको एडमिशन मिल रहा है, आप उधर भी ट्राई कर सकते हैं। तो जरूरी नहीं कि आपको डोनेशन, आप, आप डोनेशन दें या डोनेशन के थ्रू ही आप सीट लें। फीस स्ट्रक्चर की बात करें, फीस स्ट्रक्चर की वजह से ये कॉलेजेस थोड़े और ज़्यादा कॉम्पिटिटिव हो जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर 1,37,000 फीस है जो कि एक मीडियम रेंज में आपकी फीस है। एक अच्छी रेपुटेशन होने की वजह से इन कॉलेजेस में एक ट्रस्ट होता है कि डेफिनेटली आप जो भी फीस यहाँ पे पे करने वाले हो उसके अगेंस्ट में आपको एक अच्छा प्लेसमेंट, एक ठीक ठाक सा प्लेसमेंट आपको ऑफर हो रहा होगा, जहां पर आपको लगभग प्लेसमेंट की बात करें 5 से 6 लाख का एवरेज पैकेज आपको यहाँ पे मिलता है। अदर ये स्पेशली मैं सॉफ्टवेयर ब्रांचेस के बारे में बात कर रहा हूँ, अगर आप सिविल, मैकेनिकल या इलेक्ट्रिकल में हो तो मे बी ये पैकेज कम भी हो सकता है, है ना, 5 लाख या 5 लाख से कम का भी हो सकता है। बट डेफिनेटली सॉफ्टवेयर ब्रांचेज में चूंकि यहाँ बच्चों से काफ़ी ज़्यादा ये एकेडमिक्स में मेहनत करवाते हैं, बहुत सारा काम कराते हैं और 75% वाला रूलिंग भी है।
75% आपको यहाँ पे अटेंडेंस मेंटेन करनी पड़ती है। इससे नीचे के अगर आपकी अटेंडेंस है तो फिर आपके लिए थोड़ा सा स्ट्रिक्टली आपके साथ बिहेव किया जाता है, या कई बार आपको सेमेस्टर में या आपके जो इंटरनल एग्जाम्स हैं उनमें आपको डिटेन कर दिया जाता है। तो इस तरीके की चीज़ें कॉलेज में होती हैं, ऐसे ही कॉलेज रन करता है। हाईएस्ट पैकेज की अगर हम बात करें, 57 लाख का आपका हाईएस्ट पैकेज रहा है। सबसे इंपॉर्टेंट हमारे लिए कट ऑफ। अगर आप काउंसलिंग प्रोसेस से ट्राई करना चाहते हो एडमिशन के लिए, तो यहाँ पर लगभग कितनी कट ऑफ पे आपको एडमिशन मिल रहा होगा। यहाँ मैंने एक सीट प्रिपेयर किया है जिसमें लास्ट ब्रांच बताई हुई है कि लास्ट रैंक आपकी क्या है JSS Noida में, जो कि 2023 में एडमिशन हुए हैं, उसमें कितनी लास्ट रैंक तक आपको एडमिशन मिला हुआ है। उसके अकॉर्डिंग आप एक आइडिया लगा सकते हो कि अगर आपकी रैंक इसके रेंज में आती है तो काउंसलिंग के प्रोसेस से आपको एडमिशन यहाँ पे मिल सकता है, विदाउट डोनेशन आप यहाँ पे एडमिशन ले सकते हो। जनरल कैटेगरी में सीएस ब्रांच आपको 77,000 पे मिला हुआ है, आईटी ब्रांच 1,16,000 तक मिल गया है और सीएस एआईएमएल 92,000 पे मिला है, सीएसई विद डेटा साइंस आपको 1,05,000 रैंक तक मिला है। अगर आप ईडब्ल्यूएस के बच्चे हो तो ईडब्ल्यूएस में 91,000 है, CS branch computer science core की बात हो रही है, आईटी ब्रांच आपको 1,28,000 तक गया है और सीएस एआईएमएल 97,000 तक मिला है, सीएसई डेटा साइंस आपको 1,13,000 तक रैंक तक मिला हुआ है, ओबीसी 95,000 पे मिला है, 95,000 तक सीएस मिला है और इधर आपको आईटी मिला है 1,40,000 रैंक तक। नेक्स्ट आपको एआईएमएल 1,09,000 पे क्लोज हो गया है, सीएस डेटा साइंस 1,14,000 रैंक पे क्लोज हो गया है। तो ये आपका जनरल ईडब्ल्यूएस, ओबीसी, एससी वाले बच्चों के लिए कट ऑफ और ज्यादा आपकी एक्सटेंडेड रहती है, इसका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। इस कट ऑफ के साथ साथ आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जरूर ध्यान रखने हैं। 2024 में आप अपीयर होने वाले हो। 2023 में जो AKTU की काउंसलिंग हुई थी वहां पर लास्ट ईयर 2 मंथ का लगभग डिले हो गया था, 2 महीने देर में काउंसलिंग शुरू हुई थी, जिसकी वजह से और बहुत सारे न्यूज भी थे कि AKTU, चूंकि AKTU का जो पूरा एडमिशन था, AKTU के जितने भी कॉलेजेस थे उनका पूरा केस जो है कोर्ट में चल रहा था, जिसकी वजह से AKTU का ये था कि AKTU इस बार एलिजिबल नहीं है एडमिशन लेने के लिए। AICTE के, के हिसाब से AKTU को एडमिशन लेने के लिए परमिशन नहीं दी जा रही थी, जिसको लेकर के AKTU कोर्ट में गया, फिर कोर्ट में जो डिसीजन आया और लगभग 2 महीने बाद आपकी काउंसलिंग शुरू हुई, जिसकी वजह से बहुत सारे बच्चों ने डर की वजह से पहले ही कहीं ना कहीं किसी ना किसी कॉलेज में एडमिशन ले लिया था। कई जगह पे क्लासेस वगैरह भी स्टार्ट हो चुकी थी, तो बच्चों ने एडमिशन फाइनली AKTU के जो कॉलेजेस में जो बच्चे अपीयर हुए थे, जो भी बच्चे रह गए थे, जिन बच्चों ने वेट किया था लास्ट तक, उनको कम रैंक पे भी काफी सारे अच्छे जगह पे ऑप्शंस मिल गए थे। कम रैंक पे बहुत अच्छे अच्छे कॉलेज में एडमिशन मिल गया था। हमारे यहाँ से बहुत सारे बच्चे थे जिनकी रैंक की एक्सपेक्टेशन के हिसाब से हम लोगों ने उनको होल्ड करके रखा, उनको उनके साथ कोऑपरेट किया, उनको जबरदस्ती होल्ड कराया कि आपको एडमिशन जरूर मिलेगा और काउंसलिंग फाइनली जरूर होने, होने वाली है, होगी। तो बहुत सारे बच्चों ने वेट किया और उसका उनको अच्छा रिजल्ट भी मिला। तो इस बार 2024 में चीजें सब कुछ ऑन टाइम है, पेपर आपका टाइम से हो गया है, रिजल्ट आपका टाइम से आ गया है। आगे भी आई होप कि काउंसलिंग प्रोसेस भी ऑन टाइम हो रहा होगा, जिसकी वजह से प्रॉपर सारे बच्चे यहाँ पे अपीयर होंगे। क्योंकि काउंसलिंग बहुत सारी होती है और कई बार बच्चे जब डिवाइड हो जाते हैं तो उसका असर आपको कट ऑफ पे भी देखने को मिलता है। उसके हिसाब से एडमिशन में कंपटीशन भी चेंज होता है, अलग अलग कॉलेज के एडमिशन के का सिनेरियो भी थोड़ा सा चेंज होता है। तो इसमें थोड़ा बहुत आप गैप जरूर लेके चलें या फिर आप बैकअप पे और भी ऑप्शंस को जरूर प्लान कर लें। किसी एक दो कॉलेज के भरोसे आपको नहीं बैठना है। इसी लेवल के आपको jss noida के लेवल के बहुत सारे और कॉलेज मिल जाएंगे, जीएल बजाज, एबीएस गाजियाबाद, अजय कुमार गर्ग, गलगोटिया, ये सारे कॉलेज लगभग सिमिलर लेवल के हैं, तो आपको ये कॉलेजेस मिल जाएंगे। जेएसएस में अदर फैसिलिटीज की अगर हम बात करें तो लाइब्रेरी, इंफॉर्मेशन सेंटर सारा कुछ आपके आपको मिलेगा। हॉस्टल मिल जाएगा, गर्ल्स एंड बॉयज दोनों के लिए हॉस्टल अवेलेबल है। हॉस्टल फीस आपकी थोड़ी सी कॉस्टली रहेगी, वन लाख थर्टी फोर थाउजेंड आपका पर ईयर का हॉस्टल रहने वाला है, जहां पर फूडिंग इंक्लूड है। फूडिंग के साथ आपको ये हॉस्टल पड़ेगा। अगर आप थोड़ा सा कम बजट में लेना चाहते हैं तो बाहर पीजी आप ले सकते हैं, नियर बाय आपको ढेर सारे पीजी वगैरह मिल जाएंगे, जिनमें आपको मे बी हॉस्टल में थोड़ा सा फीस आपकी कम हो जाएगी। आप एट्टी टू नाइन्टी थाउजेंड में आपका लगभग पूरा ईयर का फूडिंग और लॉजिंग फूडिंग सारा क्लियर हो जाएगा। स्पोर्ट फैसिलिटीज अवेलेबल है, बट बच्चे बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं लेते हैं स्पोर्ट्स में। यहाँ पे कैफेटेरिया जेएसएस का एक काउंसलिंग सेंटर भी है, जिसमें वो साइकोलॉजिकल काउंसलिंग्स वगैरह भी प्रोवाइड कराते हैं। तो इस तरीके की कुछ अच्छी फैसिलिटीज हैं। एक इनका इंक्यूबेशन सेल भी है जहाँ पर ये स्टार्टअप्स वगैरह पे काम करते हैं। बट कुछ बच्चों से हमने बात की जहाँ पर बच्चों का ये रिव्यू है कि बहुत ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट स्टूडेंट की तरफ से नहीं होता है, बट कॉलेज अपनी तरफ से ट्राई करता है कि बच्चे वहाँ पे इंटरेस्ट लें स्टार्टअप्स में, नई चीज़ों में। एक एकेडमिक लेवल पे बहुत ही चीज़ें ठीक मिलती हैं, एकेडमिक्स आपको बढ़िया मिल जाता है, प्लेसमेंट के लिए कंपनियां भी यहाँ पे ठीक ठाक तौर पे आती हैं, जिस वजह से कॉलेज एक अच्छे कॉलेज की कैटेगरी में कंसीडर होता है। इंफ्रास्ट्रक्चर कुछ इस तरीके का इंफ्रास्ट्रक्चर रहने वाला है जिसका आप आइडिया ले सकते हो। तो I hope इसमें इस वीडियो में हम लोगों ने सारी चीज़ें कवर कर ली हैं। कुछ भी अगर आपको लग रहा है कोई क्वेश्चन है तो हमारी आप टीम से बात कर सकते हो। हेल्पलाइन नंबर आपको स्क्रीन पे अवेलेबल है, फ्री ऑफ कॉस्ट आप हमारी टीम से डिस्कस कर सकते हैं किसी भी कॉलेज के regarding. So thank you so much, keep watching, stay connected.